तो परिस्थिती वो ही है, रिष्टा भी वो ही इतना प्यारा वाला रिष्टा है, लेकिन उस रिष्टे को निभाने वाली आत्म के जब शक्ति घड़ जाती है, तो वो ही रिष्टा जो इतना सहज और स्वभाविक रूप से हो जाता था, आज उस रिष्टे को निभाने के किताबें पढ़ी जाती है आज उस रिष्टे को निभाने के लिए लोगों को जाकर पूछते हैं वह क्या करना होता है अपने बच्चों के साथ और फिर कहीं जवाब नहीं लिख मिले तो Google तो है ओनलाइन जाकर पूछते हैं बच्चा ऐसे करे तो हमें क्या करना चाहिए वो भी जब मुश्किल लगना लगे मतलब समया चुका है चेक करने के लिए कि मेरी शक्ति मेरी शक्ति कितनी घटी होई है तो आज का पहला होमवग पासवर्ड आज एक निया बहुत सारे पासवर्ड है क्योंकि इन में से सारे पासवर्ड काम करेंगे आप कोई भी पासव के साइज को नहीं देखना जब भी कोई बात आती है हम तुरंत बात को एक साइज देते हैं चेक करिएगा आज सारा दिन में कोई बात आई पिछले हफते में कोई बात आई पिछले महीने में कोई बात आई जैसे घर में कोई बात आती है office में कोई बात आती है सबसे पहले हम बात को एक size देते है घर का एक सद्य से कहता है कितनी बड़ी बात है आप चेक करो आपके घर में किसको बात हमेशा सबसे जादा बड़ी दिखाई देती है चेक करना क्योंकि घर में भी हर एक को बात का size अलग-अलग दिखाई देता है किस-किस के घर में लोगों को अलग-अलग size दिखाई देता है बात का, वो हाथ उठाओ परिवार मतलब कोई कहेगा बहुत बड़ी बात कोई कहेगा छोटी सी बात और थोड़ी देर के बात तो हम बात के उपर जगड़ा नहीं कर रहे है हमारा size क्यों अलग-अलग हमें feel हो रहा है हम उस पर जगड़ा कर रहे होते है सामने वाला कहते है तुमको ये छोटी सी बात दिखाई देती है दूसरा कहते है तुम तो हर बात को बड़ा बना के बैठे रहते हो तुमारा क्या तो फिर वो decide नहीं उपर रहा बात बड़ी है या छोटी है तो हमारा उस पर आग्योमेंट होता है क्योंकि हमें समझ में नहीं आता है कि जो बात मुझे छोटी लग रही है दूसरे को बड़ी क्यों लग रही है और जिसको बड़ी लग रही है उसको लगता है सामने वाला ला परवा इसलिए उसको हर बात छोटी लगती है लेकिन क्या ये हो सकता है कि एक ही घर में रहने वाले लोग परिवार परिस्थिती अलग-अलग लेकिन हर एक के उसको सामना करने की शक्ति अलग-अलग होती है हो सकता है ऐसा? हो सकता है? हो सकता ने हो सकता? हो सकता ना? कुरसी वो ही है कुरसी वो ही है लेकिन अगर आपके परिवार का हर सदस्य अभी स्टेज पर आए और कुरसी को उठाए हर एक के लिए कुरसी का वजन एक जैसा नहीं होगा और इसलिए जब कोई कहे कि बात छोटी है या बड़ी है तो उसमें इतनी हैरानी की कोई बात होनी नहीं चाहिए हमें इमेजिटली पता चल जाना चाहिए कि सामने वाले की शक्ती कितनी है और अकर सामने वाला कहता है कि मुझे बात बड़ी लग रही है तो उसका मजाक ने उड़ाना इतनी सी बात बड़ी लगती है तुमें तुम तो इतनी सी बात पे रो देते हो आप तो इतनी सी बात पे चिंता करते रहते हो कि अगली बार जब किसी के बात का साइज आपके साइज से अलग लगे तो उनका मजाक नहीं उड़ाना है उनसे नराज नहीं होना लेकिन यह याद रखना हर एक की शमता हर एक की शमता क्या है अलग अलग है कोई भी गलत नहीं है हर एक की शमता अलग अलग है लेकिन आज से हम एक नई भाशा बनाते हैं हमारी सोच बिना एक भाशा है यहाँ पर एक होती है हमारी सोच की भाशा एक होती है हमारी सोच की भाशा शब्द तो हम थोड़े थोड़े बोलते हैं सोच तो सारा दिन चलती रहती हैं अंदर हमारी सोच एक भाशा है और अगर हमें खुश रहना है सदा खुश रहना है तो इस भाशा में थोड़ा सा परिवर्तन लाने की जुरत है जैसे ही कोई बात आएगी, जैसे ही कोई परिस्थिती आएगी, आपको क्या लगता है, हमें उस परिस्थिती को क्या साइज देना चाहिए है, क्या साइज दे, आप बताइए, ऐसा साइज दे, जिससे परिस्थिती नीचे और आप परिस्थिती से उपर हो जाए, तो जैसे ह बात आए तो क्या बोलना चाहिए पहली लाइन क्या बोलनी चाहिए जैसे for example आप किसी से मिलते हैं और आप उनसे कहते हैं क्या हाल चाल है तो चेक करना अलग-अलग लोग कैसा जवाब देते हैं कुछ लोग क्या कहते हैं बहुत बढ़िया जी सब बढ़िया बढ़िया चल दूसरा कहते हैं पूछो मत जी क्या हो रहा है आजकल तो आपका प्रश्ण तो एक ही था दोनों के जीवन में परिस्थितियां भी एक तरह की चल रही होंगे लेकिन दोनों की भाशा अलग-अलग है परिस्थिती नहीं डिसाइड करती के मेरे जीवन में खुशी है या नह आज एक ऐसा लाइन फिक्स कर लीजिए ताकि आज के बाद से जो आपको पूछे क्या हाल चाले तो आपका लाइन फिक्स होना चाहिए और वो ऐसी लाइन होनी चाहिए जो बोलते बोलते सिरफ आप न खुश हो जाएं सुन्दें वाला भी खुश हो जाएं क्या हाल चाले उपर उठाते जाना, उपर उठाने की कोई लिमिट नहीं होती है कैसा है, बहुत बढ़िया है, अच्छा, all is well है, very good है और कुछ, क्या हाल चल है, आपको बता है, हाल और चाल कठे क्यों बोला जाता है इसलिए किसी की चाल देख लो, तो उसका हाल पता चल जाएगा ऐसे ही आपकी चाल होती है, हम बाहर के व्यक्तित्व को, अपने शरीर की सुन्दरता को हम अपने व्यवहार को, शब्दों को पॉफेक्ट बनाना चाहते हैं, लेकिन ये सब बाहिया है इसको बाहर से कभी भी पॉफेक्ट नहीं बना सकेंगे, जब तक अंदर का हाल पॉफेक्ट नहीं होगा क्योंकि संकल्प से स्रिष्टि बनती है, चहरा मन की स्थिती दर्शाता है अगर आपको अहंकार देखना है, तो चहरे पर देखे, चिंदा देखनी है, चहरे पर देखे, प्यार देखना है, चहरे पर देखे, नम्रता देखनी है, चहरे पर देखे, गुस्सा देखना है, चहरे पर देखे, सरलता देखनी है, चहरे पर देखे उसके लिए किजी के अंदर मन के अंदर जाकने की जरूत निया चेहरे पर सब कुछ दिखाई देता है इसलिए आजकल हम चेहरा ठीक करने में बहुत समय लगाते हैं कहते हैं छुपाएं कैसे सारा कुछ जो दिखाई दे रहा है और मेडिटेशन, ध्यान, आध्यात्म एक ऐसी शक्ति है कि चेहरे के उपर लगे वह सारे दागों को ऐसे उतारना शुरू कर देती है क्योंकि संकल्पों को परिवर्तन होता है तो कल से सुबह से दूसरा हुमबक जब भी खुद को शीशे में देखेंगे तो शीशे में देखकर ये नहीं देखना बाल ठीक है, चेहरा ठीक है, कपड़े ठीक है, ऐसा नहीं, वो तो ठीकी होता है लेकिन हर बार जब चेहरा शीशे में देखेंगे, तो ये देखना आज मेरे मन की स्थिती कैसी है जो इस चेहरे पर दिखाई दे रही है कर सकते हैं, किस-किस को दिखाई देती है, मन की सिती चेरे पर दिखाई देती है, देखनी बहुत जरूरी है, हम खुशी के लिए क्या-क्या नहीं करते हैं, करते हैं ना खुशी के लिए, जो भी चीज हम खरीदने जाते हैं, जादा तर हम खुशी के लिए खरीद रहे होते ह जरूरत के लिए कम जब घर जाओगे अपनी अलमारी खोल के कपड़े देखना कितने बड़े हैं कितने कपड़े जरूरत के लिए रखे गए हैं और बाकी कपड़े खुशी के लिए रखे गए हैं जरूरत के लिए कितने जोड़े कपड़े चाहिए होते हैं और खुशी के लिए कितने चाहिए होते हैं दिख रही गिंदी में फरक जरूरत के लिए कितने कपड़े चाहिए होते हैं एक हफ्टे के लिए और खुशी के लिए कितनी भी अलमारी भर दो कम पढ़ती है क्योंकि थोड़े दिन के बाद वो कपड़ों से हम क्या हो जाते हैं बौर हो जाते हैं, अपने आप से अभी साक्षे हो कर पूछेगा, अपने कपडे को फील करिएगा तरह इस तरह से देखना उसको एक मिनेट, ऑर यह पूछेगा अपने आप से, यह कपड़ा मुझे खुशी देता है, क्या? ये कपड़ा मुझे खुशी देता है, ये ड्रेस खुशी देता है किसी ने आज नई ड्रेस पेन ये पहली बार कोई आज नई ड्रेस पेन क्या है हो, ओ नई ड्रेस पेन ये, खड़े ओजो, खड़े ओजो अच्छा ये तो हमारी कन्याई हैं जिनोंने डान्स किया था जब हम नई ड्रेस पैनते हैं हमारा चेहरा बहुत खिलावा दिखाए देता है लेकिन हमें लगता है उस नई ड्रेस ने हमें खुशी दे है ड्रेस खुशी नहीं देते है ये कपड़े का एक ही काम है शरीर को लेकिन जब हम वो नया कपड़ा खरीते हैं तो हमारी एक सोच चलती है मैंने नया खरीता जो मुझे चाहिए था वो मुझे मिल गया आज मैं नया पहन कर उस प्रोग्राम में जाऊंगी फिर सब बोलेंगे कि मैं बहुत अच्छी लग रही हूँ फिर सब मुझे अच्छा बो वो यहाँ चल रहे हैं लेकिन क्योंकि हम ड्रेस के बारे में सोच रहे हैं तो हमें लगता है ड्रेस हमें खुशी देती है और हम थोड़े दिन के बाद नई लेने जाते हैं ताकि हमारी खुशी बढ़ जाएं जब हम खुशी के लिए चीज़े खरी देंगे तो चाहिए होते हैं चीजें शरीर को अराम देती हैं आपने देखा यह मेरी कुर्सी कितनी बड़ी है आपकी कुर्सी तो छोटी है तो इसका मतलब मैं आपसे जाधा खुश मैं आपसे जाधा खुश बोले ना हाँ या ना मैं आपसे जाधा खुश बोलो अच्छे से जीवन बर का तरीका बदल जाएगा मेरी कुर्सी का साइज देखा है आपने कितना बड़ा है डबल है आपकी कुर्सी से इतना बड़ा इतना महेंगा तो मैं आपसे जाधा देखो आप बोल भी नहीं रहो अगर बोलोगे नहीं तो घर जाके change नहीं करोगे चीज को पर मैं आपसे जादा खुश किस-किस को लगता है मैं आपसे जादा खुश नहीं very good देखा हमें सारा ग्यान है पर खुर्जी की वज़े से थोड़ी खुशी होती है यही बात घर जाके याद रखना बस फिर सब हो जाएगा ठीक टक लेकिन घर जाके हम कहते हैं क्या हमारे घर में कुछ नहीं है उनके घर में देखा फिर वो नया लेकर आए, देखो कितने खुश है वो, और हमारे घर में तो कुछ आता ही नहीं है, तब हम क्यों बोलते हैं कि दूसरे के घर में जो बड़ा सोफा है उसकी वज़े से वो परिवार जादा खुश है ये बड़ी कुरसी क्या देती है ये बड़ी कुरसी आराम देती है लेकिन ये किसको आराम देती है, ये शरीर को आराम देती है तो हर चीज जो दिखाई देती है हर चीज जो दिखाई देती है वो इस दिखाई देने वाले शरीर को आराम देती है क्योंकि वो बनी है शरीर को अराम देने के लिए है चाहे वो कुरसी बड़ी है चाहे वो मकान बड़ा है चाहे वो गाड़ी बड़ी है चाहे वो फोन महंगा है वो सब चीजें इन आंखों से दिखाई देती है और इन आंखों से दिखाई देने वाले शरीर को अराम देने के लिए वो बनाई गई है और वो अराम देती है लेकिन हमने थोड़ी सी गलती की जब हम कहते हैं कि ये चीज मुझे खुशी देती है खुशी यहाँ, आराम शरीर को देती है मैं इतने बड़ी कुर्सी पर बैठ कर भी परेशान हो सकती हूँ उदास हो सकती हूँ, रो सकती हूँ मैं इतने बड़ी कुर्सी पर बैठ कर किसी को देख कर चिला सकती हूँ गुसा कर सकती हूँ और फिर उधर उनको भी उदास कर सकती हूँ उसका इस सब कुर्सी से कोई connection नहीं है तो आज पक्का कर लिजिए खुशी, खरीदी नहीं जा सकती right बात है wrong है right है, पक्का, पक्का बोलिए एक बार खुशी खरीदी नहीं जा सकती मैंने कल से कोई चीज खुशी के लिए खरीदनी नहीं है ऐसे ही सरह थोड़ी बोलना, बोले-बोले घर गई वापिस और वो भी घर तक भी नहीं पहुंचे, रास्ते में मार्केट आती है तो रास्ते में मार्केट आई, दुकान शीशे में देखी और रास्ते में कितने दिन हो गई मैंने नई साड़ी नहीं लेना, देखो ना, सब ले रहे है अभी अभी बोलेंगे खुशी, चीजों से नहीं मिलती है आपको पता है हम कौन से समय से गुजर रहे हैं? हम उस समय से गुजर रहे हैं, जहां प्रकृती बहुत उथल पुथल कर रहे है दिखरे हैं प्रकृती की उथल पुथल जो इतनी हो रहे है ये प्रकृती की उथल पुथल क्यों इतनी हो रहे है? क्योंकि प्रकृति के पास उतना है नहीं जितना हम प्रकृति से लेते जा रहे हैं क्योंकि अब हमारे पास पैसा आ गया तो हम कोई भी चीज खरीद लगते हैं लेकिन क्या प्रकृति के पास उतना है जो हम लेते जाते हैं एक कपड़ा है, इस कपड़े को बनाने में क्या कुछ नहीं जाता है, एक कपड़ा बनाने में पानी कितना जाता है, और हम थोड़े दिन बाद बोर हो जाते हैं, उस कपड़े को ऐसे रख देते हैं, और नया कपड़ा लेने जाते हैं, जब भी हम ऐसा करते हैं, हमने प्रकृती के साथ अच्छा करम नहीं किया है, हमने प्रकृती का सम्मान नहीं किया, प्रकृती का ध्यान नहीं दिया, तो प्रकृती हमारा ध्यान कैसे देगी? तो आज से प्रकृती के साथ अपना करम अच्छा बढाना शुरू कीजिए आने वाला समय प्रकृती के साथ असान नहीं होगा नहीं तो हमारा दिख रहा है ना विश्व में क्या-क्या हो रहा है क्यों? क्योंकि हमने प्रकृती के बारे में नहीं सोचा हम सिरफ अपनी इच्छाओं के बारे में सोच रहे थे तो जब प्रकृती के बारे में सोचेंगे प्रकृती का सम्मान करेंगे तो हम सादगी की जीवन जीएंगे सादगी अर्थात जितनी जरूरत है उतना खरीदना और आराम के लिए खरीदना ये नहीं कि खरीदना नहीं है लेकिन आराम के लिए खरीदना खुशी के लिए नहीं खरीदना लोगों से सम्मान मांगने के लिए नहीं खरीदना कि मैंने ये खरीदा तो सब लोग कहेंगे कि हम बहुत अच्छे हैं छोटा सा फोन भी उतना ही अच्छा काम करता है और बड़े बड़े फोन भी उतना ही काम करते हैं लेकिन जब हम मार्केट में जाते है तो बड़ी बड़ी advertisement लगी होती है जो दिखाते हैं कि अगर आप नया वाला फोन करी देंगे, तो आपके चहरे पर खुशी बढ़ जाएगी, और हम वो खुशी लेने के लिए उसको नया खरीते हैं, तो आज से खुशी खरीती नहीं जा सकती, पक्का कर ले, पक्का करे, पक्का करे, पता है क्यों, अगर आज खुशी खुशी पक्का कर लेंगे, तो बच्चों की परवरिश भी उसी सोच के साथ करेंगे, नहीं तो उनको भी कुछ-कुछ चीज़े ला कर देते हैं, और देते समय बोलते हैं, अब आप खुश हो, मैंने आपके लिए लाया, ये लाइन नहीं बोलनी है, ये लाइन गलत है, उनके लिए लाकर देना है, उनके लिए खिलोने लाओ, चीज़े लाओ, सब कुछ लाओ, लेकिन लाकर देते समय उनको ये नहीं बोलना, अभी आप खुश हो, मैं आपके लिए लाई मतलब हम उनको सिखा रहे हैं जब मैं नहीं लाँगी तो आप खुश नहीं होंगे बच्चों की जो जो हम पालना जिस विधी से करते हैं जो जो हम उनको बोलते हैं उससे उनकी सोच बनती है उससे उनके संसकार बनते हैं तो खुशी खरीदी नहीं जा सकती खुशी जो हम बन रहे हैं अपने काम में, व्यवसाय में जो हम कर रहे हैं उससे भी नहीं होती है हम कहतें ये हो जाएगा ना तो बहुत खुशी मिलेगी वो हो जाएगा ना तो बहुत खुशी मिली कुछ करने के बाद खुशी नहीं होती खुश होकर सब कुछ करना होता है कहते वहां घूमने जाएंगे ना तो बहुत खुशी मिलेगे वो नई जगे पर खाना खाने जाएंगे ना तो बहुत खुशी मिलेगे हर चीज को हम कह रहे हैं, ये करेंगे तो खुशी मिलेगी, वो करेंगे तो खुशी मिलेगी, खुशी मन की स्थिती है, अब आज की मार्किंग को चेक करते हैं, जो हम सारा दिन में अपने को नंबर दिये थे, कि 10 में से 10, 9, 8, जो भी नंबर दिये थे, उसमें चेक करना, उस परिस्थिती को सामने लेकर आना, एक में तांक बन कीजिए, परिस्थिती को सामने लेकर आये, जो आज आय थी दिन में, जिस परिस्थिती में मेरी खुशी हिली थी, मन खुश था, शाथ था, स्थिर था, कोई बात आ गई, और जैसे बात आये, कुछ शनों के बाद मेरी मन क स्थिती हिल चुकी थी चाहे वो सिरफ मन में था, चाहे शब्दों में था, व्यवहार में था अब सिरफ ये चेक करना परिस्थिती क्या थी अगर आज सारा दिन में किसी ने एक बार भी गुसा किया था मन में या व्यवहार में तो परिस्थिती देखना परिस्थिती क्या थे जब मैंने गुशा किया ओके दिख किया सबको अब बहुत इंपोर्टिंट है अपने आप से ये clear स्पष्ट पूछना क्या उस परिस्थिती ने मुझे परेशान किया या परेशान होना मेरी उस समय की चोईस थे क्या उस व्यक्ती ने मुझे गुसा दिलाया या उस व्यक्ती के व्यवहार से गुसा होना मेरी चोईस थे क्या उस बात ने मुझे चिंता करवाई या उस बात के बारे में चिंता करना मेरी चोईस थे परिस्थिती सोच बनाती है या सोच हमारी चोईस है पताईए, किस-किस को लगता है परिस्थिती हमारी सोच बनाती है किसी को भी नहीं लगता है आप मैंसे कि परिस्थिती हमारी सोच बनाती है हाथ उठालो, परिस्थिती से हमारी सोच बनती है अच्छा, उसी परिस्थिती को सामने फिर से लेकर आईए जिसमें आपने किसी को गुसा किया या डाणडा और उसी परिस्थिती को फिर से वैसे का वैसे देखते हुए अपने उपर फोकस लाए और देखिए कि कल अगर वो परिस्थिती फिर से आती है तो क्या मैं उसी परिस्थिती का सामना एक अलग तरह से कर सकती हूँ बात तो आप अपनी स्कूटर गाड़ी निकालेंगे, किसी ने टक्कर लग गई, बात तो वहीं की वहीं है क्या मैं उसी परिस्थिती में कल एक अलग तरह से सोच, बोल और व्यवाहार कर सकती हो अगर हाँ तो हाथ उठाई है, कर सकते हैं, मतलब हम कर सकते हैं अगर हम कर सकते हैं, तो इसका अर्थ क्या हुआ, परिस्थिती मेरी सोच नहीं मनाती है लेकिन सारा दिन की हमारी भाशा क्या है, हमारी भाशा है, इनकी वज़े से मैं परेशान इसकी वज़े से मैं नराज, बच्चों की वज़े से मुझे चिंता, कोविड की वज़े से मुझे डर इसकी वज़े से मैं खुश, वहाँ जाने की वज़े से मैं शांत तो इसका मतलब जो कुछ यहां हो रहा है, हम उंगली उसके लिए कहां रख रहे हैं? हम उंगली कहां रख रहे हैं उसके लिए हम बाहर रख रहे हैं और जितनी बार हम उंगली बाहर रखते जाएंगे बाहर रखते जाएंगे हम कह रहे हैं यहां सारा कुछ जो हो रहा है वो उधर की वज़े से है और इसलिए हम खुश रहने के लिए उधर को बदलने की कोशिश कर रहे हैं कि वो सब ठीक हो जाए तो मैं खुश हो जाऊं पहली equation आज पक्की करें मेरे मन की स्थिति मेरे अंदर चलने वाली हर सोच किसकी चोईस है किसकी चोईस है कौन है इसका रच्चाइता यहां चलने वाली हर सोच का रच्चाइता कौन है कौन रेडी है बुलने के लिए मैं मैं पक्का मैं पक्का तो फिर वो चाहिए एक छोटी सी बात हो अब यह आप बाहर निकलेंगे किसी की टक्कर लगेगी आपकी स्कूटर गाडी को पकाज लगेगी देखना हम आवान करेंगे इस परिस्ति देखा सड़क पर चलते चलते टक्कर लग जाती है टक्कर लग जाती है कभी-कभी स्क्राच भी पढ़ जाता है कभी-कभी जाता है, मन पर पड़ जाता है, अब जो स्कूटर या गाड़ी पर स्क्राच या डेंट पड़ा, वो तो दूसरे की गलती से हो सकता था, लेकिन जो मन पर डेंट पड़ा, वो किसकी वज़े से था, उनकी वज़े से? अच्छा, क्या ये संभव है? आज, जब आप बाहर जाएंगे, क्या ये संभव है क्या आप गाड़ी या स्कूटर पर आपकी बहुत बड़ा वाला डेंट रगे और आप मुस्कुराएं? मुस्कुराएं मतलब? समझ, समझ, कि ठीक है, लग गया, सडक है, इतने लोग हैं, लगता रहता है, कल्टी को जाएगा, समझ, और जब डेंट पड़े या स्क्राच पड़े, हम दूसरे को देखकर चिलाने की बज़े उनको प्यार से पूछें, आप ठीक हैं, आपको तो ज़ी लगा, कर सकते हैं ऐसा, कर सकते हैं ऐसा, वो ड्रोन बंद करा बेरे, ड्रोन बंद कराइं यह, नई तो सब का ध्यान ड्रोन पर है, आजकल फोटो किसे भी बड़ी खुशी मिलती हैं, फोटो से खुशी मिलती है हाँ जी बताईए अगर किसी ने गलती से आपकी गाड़ी स्कूटर को डेंट लगाया क्या आप उस समय आपकी मन की स्थिती स्थिर रह सकती है हाँ या ना ये प्राक्टिस करनी है हम एक ऐसे समय पर चल रहे है जा शरीर को भी डेंट लग रहे है अगर गाड़ी की डेंट पर ही परेशान हो गए तो शरीर को डेंट लगेगा तो क्या करेंगे उस दे ये कैसे अकाले समय से चल रहे है नॉर्मल डॉक्टर से मिलने जाते है कोई टेस्ट कराते हैं गाड़ी की एतने बड़ी है लेसे लिए है जब वह डॉक्टर इतने बड़ी बिमारे की घोषना करता है साथ साथ कहता है चिंता नहीं करने टेंशन नहीं लेने है वो डॉक्टर को कहेंगे हम तो स्कूटर पे स्क्राच पढ़ने के चिंता वाले लोगे अब हमारे तो शरीर पर पढ़े तो चिंता कैसे नहीं करेंगे हम लेकिन वो कहता है अगर चिंता करोगे टेंशन लोगे तो वो बिमारी ठीक होने में जाधा टाइम लेगी तंग करेगी आपको और सबसे इंपोर्टन बात है वो बिमारी हुई ही इसलिए है क्योंकि सारा दिन की ये चोटी-चोटी बातों में चिंता और टेंशन कर रहे थे तो जब इतनी बड़ी बात आएगी अब कैसे चिंता और टेंशन नहीं करेंगे इसलिए जब वो स्कूटर या गाड़ी को स्क्रैच लगेगा डेंट पड़ेगा ना तो हमेशा याद रखना छोटी सी चीज़ है ये तो कल ठीक हो जाएगी इसकी वज़े से मैंने अपने मन पर डेंट और उसकी वज़े से अपने शरीर पर डेंट नहीं डालना है क्योंकि हर परिस्थिती में जब यहां कुछ डिस्टर्बंस होती है वहां स्क्रैच लगे ये तूटे ये गिरे ये तूटे सब करे वो उड़े सब कुछ हो सकता है ये हमारे कंट्रोल में नहीं है परिस्थिती मौसम लेकिन उसको देखकर अगर ये हिले तो फिर सिरफ ये नहीं हिलता उसका असर इस शरीर पर पड़ता है हर शन हम जो सोच रहे हैं हर संकल्प इस शरीर के हर अंग पर असर डाल रहा है और दो-तीन सालों से हम जिस तरह से सोच रहे थे दीरे-दीरे चल कर वो शरीर में एक बिमारी का रूप लेता है फिर डॉक्टर कहते हैं अपने लाइफ स्टाइल ठीक करिये अपनी जीवन शैली परिवर्तन करिये तो हम जीवन शैली में भी क्या परिवर्तन करते हैं हम खाना पीना व्यायाम सोना यही परिवर्तन करते हैं लेकिन जीवन शेली लाइफस्टाइल अर्थात मेरा सोचने का तरीका, मेरा बात करने का तरीका, मेरा व्यावाहार करने का तरीका. हम सब निरोगी रहना चाहते हैं हम सब निरोगी रहना चाहते हैं स्वस्त रहना चाहते हैं और हम ये भी चाहते हैं हमारे घर में भी सब लोग स्वस्त रहें क्योंकि अगर उनको भी कोई बिमारी हुई तो हम उनके लिए कुछ भी करने के लिए अपना घर बेच देंगे उनका इलाज करने के लिए उनका इलाज करने के लिए घर मत बेचिये लेकिन जब कोई बात आईगी अपने अहंकार को जुका दीजे घर कभी बेचना नहीं पड़ेगा किसी के इलाज के लिए लेकिन उस समय मैं, मैं क्यों चुप रहूं सा परिवर्तन लाने की जरूरत है नहीं तो अचानक अचानक बहुत बड़ी बड़ी बिमारी आ रही है और वो बिमारी का कारण सिरफ हमारा तनाव है तो आपको लगता है कि गाड़ी या स्कूटर के डेंट पर मुस्कुराना सेहत के लिए अच्छा है सेहत के लिए अच्छा है हां जी या नहीं अच्छा है न तो मुस्कुराना मुस्कुराना मतलब इस ओके हो गया ठीक हो जाएगा पूरी गाड़ी या और स्कूटर तूट कर भी खतम हो जाए तो भी इस ओके हम तो ठीक है ना लेकिन जब हम उसके लिए इतना परिशान होते हैं चिंता होते हैं तो हमें याद रखना है यहां पे भी असर पढ़ रहा है शरीर पर भी असर पढ़ रहा है उस समय नहीं दिखाए देता तो पहली चीज अगर मेरी किसी चीज का नुकसान हो जाए तो स्थिर दूसरा अगर कोई मेरे साथ व्यवाहार सही नहीं कर रहा हो तो क्या उसके लिए हमें परिशान होना चाहिए होना चाहिए क्या अगर हमारे साथ कोई व्यवाहार अच्छा ना कर रहा हो हम उनसे प्यार से बात कर सकते हैं कर सकते हैं आच लेकर आया अपने सामने सामने वाला हमसे ठीक से बात नहीं कर रहा या आप यहाँ आए इस ग्राउंट में आपने किसी को देखा आप जानते हैं उसको आप जाने लगे थे उनसे मिलने के लिए उन्होंने मूँ मोड़के वो उस तरफ चले गए सीधा सीधा इग्नोर क्या आप उनसे जाकर प्यार से और सम्मान से बात कर सकते हैं कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं कर सकते हैं करेंगे या छोड़ देंगे उनको नहीं बात करनी तो मुझे क्यों बात करने हैं? चोड़ो. मैं यह हर बार जुको सब के लिए. मुझे क्या फग्रफृदता है? यह अहंकार यह अहंकार जो हमें जुकने नहीं देता, मन को जुकने नहीं देता तो शरीर भी अकडने लग जाता है. इसलिए जुकना सेहत के लिए बहुत फाइदे मन है शरीर का भी जुकना और मन का भी जुकना जितनी बार मन को जुकने का चांस मिले उतना जुक जाना चाहिए स्वस्त रहेंगे शरीर को नहीं मन को जितनी बार जुकने का चांस मिले शरीर स्वस्थ रहेगा यह नहीं गिनना चाहिए मैं क्यों जुको मैं क्यों चुप रहो मैं ही बार बार करूँ क्यों ना करूँ मैं स्वस्थ हो तो मैं जुक सकते हूं हो सकता है सामने वाला बिमार है इसलिए तो जुक नहीं सकते जो जुक नहीं सकते, मतलब वो क्या है? वो तंदुरुस्त नहीं है तो जुकने को गिनना नहीं चाहिए, मैं यह कितनी बार जुको? जुको, जितनी बार जुकेंगे, उतना शरीर के लिए भी अच्छा है सामने वाला गलत व्यवाहार कर रहा है वो अपने मन की स्थिती से disturbed है वो परेशान है हम क्यों परेशान हो जाते हैं उसके व्यवाहार को देख कर क्योंकि हमने यहां पर पकड़ के रखा है वो ठीक नहीं तो मैं disturb होंगे ये ये वाले equation लेकिन जब हमें यह याद रहेगा कि वो ठीक नहीं वो उनके मन किस्थिती मेरे मन किस्थिती तो बिल्कुल सही है तो मैं तो प्यार से और सम्मान से बात कर सकते हूं कि नहीं कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं कर सकते हैं फिर से आँख बन कीजे एक बार और सामने एक किसी व्यक्ति को चुन लीजे आज कोई एक, सब नहीं, एक किसी एक को चुन ये जो बार बार कुछ-कुछ थोड़ा-थोड़ा अलग-अलग व्यवाहार करते रहते और आज पक्का केजिए इनका संसकार इनका है ये इनका संसकार है ये भी बदल जाएंगे, लेकिन फिलाल ये इनका संसकार है लेकिन मेरा संसकार क्या है? शान्त रहना, प्यार से बात करना, सम्मान देना, धहर्यता से बात करना ये मेरा संसकार है और आज से मैं आत्मा ये पक्का करती हूँ सिरफ एक व्यक्ति के साथ पक्का कर लो अबी आज से मैं पक्का करती हूँ कि जब जब भी ये ऐसा व्यवाहार करेंगे वो अपने संसकार से करेंगे लेकिन मैं अपने संसकार से करूँगे और अपने आपको देखी अभी करते हुए क्योंकि उस शन जब आप अपने सही संसकार के थू करेंगे आप अपने लिए खुशी बढ़ा रहे हैं आप अपने शरीर के लिए स्वास्त बढ़ा रहे हैं आप अपने घर के वातावरण में सुकोन बढ़ा रहे हैं और आप सामने वाले को भी शक्ति दे रहे हैं, सिरफ अपने संसकार को पकड़ के रख कर, किस किस ने किसी एक को चूस कर लिया, चूस कर लिया एक को, बस सिरफ इसी एक व्यक्ति को पकड़ के रखो अगले एक महिने तक, बाकि सब के सामने जो जो करना वो करो, इस सिरफ एक के साथ करो और एक के साथ कर करके अपनी शक्ति को देखो मेरे पास इतनी शक्ति है और फिर पता चलेगा कि जो चीज हम एक के साथ कर सकते हैं वो तो हम जो हम एक के साथ कर सकते हैं वो तो हम वो तो हम हरे एक के साथ कर सकते हैं क्योंकि वो हमारा संसकार है हमेशा याद रखना है जब सामने वाला ठीक से व्यवहार नहीं करता है ठीक से बात नहीं करता है उस शन के लिए सही वो थोड़ी देर के लिए भावनात्मक रूप से बिमार है कमजोर है कमजोरी में दूसरे को शक्ती दी जाती है एक बर हम एक हॉस्पिटल में प्रोग्राम कर रहे थे नर्सिस थी सारी जो हॉस्पिटल में सिस्टर्स होती है ना सारी नर्सिस तो उनसे ऐसे पूछा कि आपके जीवन में तनाव का क्या कारण है तो मुझे वो लगा कि वो बोलेंगे रात को जागना 24-24 घंडे सेवा करना पर उन्होंने वो नहीं बोला तो उन्होंने कहा जब डॉक्टर गुस्टा करते हैं तो बहुत बुरा लगता है तो मैं कहला आपको तो पेशन्ट ही कितने अलग-अलग तरह से डांटे रहते हैं गुस्टा करते हैं कहते हैं उनका हमें बिल्कुल बुरा नहीं लगता क्योंकि वो तो बिमार है तो उनका हमें बुरा नहीं लगता तो मैंने का जब डॉक्टर गुसा करते हैं वो भी बिमार है तो वो सिस्टर गोलती है वो कहां बिमार है वो तो अपरेशन कर रहे है मैं का मन से बिमार है न उतनी थोड़ी देर के लिए खुश नहीं है, इसलिए तो गुस्सा कर रहे है, जो खुश होता है, वो गुस्सा नहीं करता है, तो अगले दिन एक नर्स ने फोन किया, कहती है यह तो बहुत असान है, मैं कहा क्या हुआ, कहती है आज वो फिर आए ऑपरेशन थेटर में, और फिर उन्होंने किसी बात पर गुस्सा कर दिया, लेकिन जैसे ही उन्होंने गुस्सा किया, मैंने अंदर से सोचा, ओ बिचारे सराज बिमार है, तो मुझे कुछ बुरा ही नहीं लगा उनका, मैंने उल्टा सोचा, मैं इनका ध्यान कैसे रखूं, जैसे इनका मुर्ठीक हो जाए उससे, यह सच है लेकि स्थिती से हिल जाता है, अर्थात परेशान, अश्रांत, गुसा, नराज होता है, उस थोड़ी देर के लिए उसके मन में खुशी का अभाव है, कमी है, और जब वो कमी होगी तो उसका व्यवाहार बदलेगा ये बदलेगा, अगर उस शणों के लिए हम ये समझेंगे, इस सामने वाला सही व्यवाहर कर ले, तो सिरफ सामने वाले की खुशी नहीं बढ़ती, जो गलत व्यवाहर कर रहा था, उसको भी हमसे कौन सी वाइब्रेशन जाएगी, कौन सी जाएगी, अगर आप में से किसी को भी पूछा जाए ना, आप क्यों इतनी महनत करते हैं, सारा द तब दे सकेंगे, जब हर परिस्थिती में हम स्थिर रहकर उनके साथ सही व्यवाहर करेंगे, तब हम परिवार को खुशी दे सकते हैं, नहीं तो हम सिरफ समान और अराम दे सकते हैं, तो कर सकते हैं, कि दूसरे क्या व्यवाहर ठीक ना हो, तो भी हम अपने आपको ठीक निर्भर, बोलिए मेरे मन की स्थिति उन पर निर्भर, मेरे मन का रिमोट कंट्रोल किसके पास है, आपके टीवी का रिमोट कंट्रोल किसके पास होता है, उसके बहुत है मेरा रिमोट कंट्रोल, मेरा, मेरे पास रखो, क्योंकि जिसके पास रिमोट कंट्रोल होगा ना, उसक choice का channel चलेगा इसी तरहे मेरे मन का remote control जब मेरे पास होगा तो मेरी choice की चीज़े चलेगी यहाँ नहीं तो कोई भी आता है बटन दबाता है और कुछ और ही चलने लग जाता है हम कहते हैं अभी अभी में ठीक था वो आया एक शब्द बोला मेरी सारी खुशी गाइब हो गई तो मतलब हम क्या बोल रहे हैं कि उसके एक शब्द ने मेरी खुशी गाइब कर दी तो हम यह बोल रहे हैं कि उसके पास मेरा remote control है किस-किस को देना है remote control अपने मन का और वास्तविक्ता तो ये है कि किसी के पास remote control है ही नहीं remote control किसके पास है हमारे पास है हम उसके remote control को use नहीं कर रहे हैं खुश रहना है स्वस्त रहना है तो दूसरों के व्यवहार का प्रभाव हम पर नहीं हमारी शान्ति और स्थिर्ता का प्रभाव उन पर पढ़के उनको भी शान्त और सुखी करते ये हमारे पास शक्ति है कित गया पुराना हमारे पास बहुत सारी पुरानी बाते पकड़ी हुई है आपको पता है आजकल जब शरीर में कोई रोग होता है तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हीलिंग करते हैं हीलिंग मतलब एनरजी की हीलिंग जो यहां चलता है हमारे मन की स्थिती में जो संकल्ब चलते हैं वो पहले यहां ब्लोकेज होती है मतलब यहाँ पकड़ी जाती है बाते इतनी सारी और जब बहुत समय से यहाँ बाते पकड़ी जाती है उसका फल स्वरूप वो शरीर में चीज़े ऐसे पकड़ी जाती है फिर जाके यहाँ अकड, यहाँ दर्द, यहाँ प्रॉब्लम, यहाँ ब्लॉकेज, यहाँ क्लॉट बनता है लेकिन वो पहले शरीर में नहीं बनता है, पहले कहां बनता है? पहले कहां बनता है? पहले यहां बनता है तो कोई भी पुरानी बात पकड़ के रखना, किसी को शमा न कर पाना, कहना बात ही इतनी बड़ी थी, मैंने उनको शमा कर सकती, तो मैं अपने भाग्य में दुख और बिमारी लिख रही हूँ, चलो एक मिनट आंख बंद करो, लेकर आओ उनको जिनकी बात पकड़ के रखे ह हुई है, खतम करते हैं आज उसको, बात कितनी भी बड़ी हो, उनकी गलती कितनी भी बड़ी हो, पकड़ के तो मैंने रखे हुई है, उस पकड़ने से दर्द उनको नहीं होने वाला है, उस पकड़ने से शरीर भी उनका बिमार नहीं होने वाला है, उस पकड़ने से खुश कुछी उनकी नहीं जाने वाली है, सामने लेकर आएं उनको देखें और एक संकल्प करें, बात खतम हुई, बीती सो बीती, फुल स्टॉप बिंदु लगाएं, मैं आपको शमा करती हूँ, मैं आपको शमा करती हूँ, मैं इस बात को आज इसी शन खतम करती हूँ, और आज से मेरी तरफ से आपके लिए दुआएं, दुआएं और दुआएं, चलो एक बार बोलते हैं, कठे, मैं बोलूँगे, आप रिपीट करिएगा, उन्ही को सामने रखना चेहरे को, क्योंकि जो आप बोल रहे हैं, वो उन तक पहुंच रहा है अभी, बीती सो बीती, बोली अच्छे से, बीती सो बीती, बिन्दी लगाते हैं, मैं आज इस बात को खतम करती हूँ, मैं आपको आज शमा करती हूँ, मेरी तरफ से, सबने बोलना है, मेरी तरफ से, आपके लिए, दुआएं, दुआएं, और दुआएं, आपने जो मेरे साथ किया, आपके साथ, उससे भी ज़्यादा बुरा हो, आपने बोला क्यों ने, अच्छे से तो फॉलो कर रहे थे, सब रुख्यों गए, आप हसने क्यों लगे, ये हमारा निज्ज संसकार है, क्योंकि हर आत्मा, पवित्र आत्मा है, हर एक के लिए शुब सोचना, दुआ देना हमारा निज्ज संसकार है, उन्होंने आपके लिए गलत किया फिर भी आपने बुला आपके लिए दुआ उन्होंने आपके लिए गलत किया लेकिन आप ये नहीं बोल पाए कि आपके साथ गलत हो क्योंकि हमारा निज्ज संसकार प्यार है दुआ है हमारा निज्ज संसकार पवित्रता है जब जो करम करता है वो उसी शन उस करम का परिणाम अपने भाग्य में लिख देता है लेकिन अब उसके करम को देखकर जब मैं आत्मा उस बात को पकड़ के रखती हूँ तो मैं वो करम कर रहे हूँ कि मैं पकड़ के रखती हूँ और पकड़ के रखने के करम का परिणाम मेरे पास आएगा किसी ने आपको धोखा दिया वो उसने करम किया उस धोखा देने का परिणाम उसके पास आएगा लेकिन अगर मैंने कहा मैं उनको शमा नहीं कर सकती तो वो शमा नहीं करने के करम का परिणाम मेरे पास आएगा हर करम एक परिणाम लाता है और वो परिणाम हमारा भाग्य बनाता है हर करम इतने ध्यान से करें अपनी चोईस का भाग्य लिखते जाएं ताकि जीवन में कोई भी बात ऐसी आए ही नहीं जब आपको कहना पड़े मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ क्योंकि मेरे साथ जो हो रहा है वो भाग्य किसने लिखा? हमारा भाग्य किसने लिखा? हमारा भाग्य किसने लिखा हर शन हम अपना भाग्य लिख रहे हैं अभी किसी ने कुछ किया अगर आपने उस बात को हलका किया आपने कचल छोड़ो न किया बात को खतम करो चलो प्यार से बात करते हैं आपने करम किया और उसी समय आपने एक परिणाम लिखा कि आपका मन लाइट रहेगा आपका शरीर स्वस्त रहेगा लेकिन किसी ने कुछ किया आपने कहा इसने मेरे साथ ऐसा किया अब मैंने इसके साथ कभी बात ने करने हैं और ये बात मैं कभी नहीं भूल सकती फिर आपने वो बात दस लोगों को सुनाई भी सुना कर उस बात को बार-बार दोहराया भी तो ये करम हमने किया उसका परिणाम आएगा मन भारी और जब मन भारी है तो शरीर दर्थ करता है और फिर भारी मन को ठीक करने के लिए हम चाई कॉफी पीते रहते हैं तो आज सर बड़ा भारी है चाई पिलाओ और फिर जिनके ओपर चाई कॉफी का सर नहीं होता वो कुछ और पीने लग जाते हैं खुशी कहां से आए खुशी कहां से आए जो चीजे हमारा नुकसान करती है हम उनको ग्रहन करते रहते हैं और कहते हैं यसे खुशी आएगी उससे लाइट फिल होंगे तो पहले एक करम करते हैं उस करम को ठीक करने के लिए दूसरा करम भी वोई करते हैं जिसका परिणाम सही नहीं है और जितना हम गलत के साथ सही व्यवहार करेंगे जितना हम बातों को छोटा करके खतम करेंगे जितना हम लोगों को शमा करेंगे हम उतना सुखी रहेंगे खुश रहेंगे लाइट रहेंगे और हमारा वो संसकार क्या होता जाएगा और पक्का होता जाएगा अपना हाथ ऐसे पकड़िये और उसमें एक बॉल को पकड़िये गेंद ठीक है? ध्यान से पकड़ना और आपको यह सामने जो दिवार दिखाए दे रहे हैं इस पर अब आप इस गेंद को ऐसे मारिये मार दिया? यह था आपका करम यह आपका करम था जब आप करम कर रहे हैं तो पूरी चॉइस आपके पास है कैसे मारना है, किस डिरेक्शन में मारना है जोर से मारना है देर पूरी चॉइस, पूरा कंट्रोल हमारे हाथ में होता है जब हम करम फेंकते हैं बाहर लेकिन अब आपने जो गेंद फेंकी है वो यहाँ पीछे दिवार पर लगेगी और यह गेंद आपके पास वापिस आएगी जब वो गेंद वापिस आ रही है वो है भाग्य वो है करम वो है करम का परिणाम भाग्य लेकिन जब वो गेंद वापिस आ रही है तो वो गेंद हमारे कंट्रोल में वो गेंद हमारे कंट्रोल में अच्छे से याद रखना यहां से आने वाली गेंद हमारे कंट्रोल में नहीं है परिस्थिती हमारे कंट्रोल में नहीं है लोगों का व्यवाहार हमारे कंट्रोल में नहीं है लेकिन जब वो गेंद आती है तो हम कौन सी गेंद फेंगते हैं वो कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं इसको ऐसे नहीं होना चेता है इसको ऐसे नहीं करना चेता है और उतनी देर में हमारे यहां से जो गेंद जाती है वो गलत चली जाती है हर शन अटेंशन रखना है मेरा संसकार मेरा व्यवाहार मेरा करम मेरा भाग्य लिख रहा है लिख रहा भागया नहीं लिख रहा है और एक शंड में मैं आत्मा शरीर छोड़ूँगे तो अपने साथ क्या लेकर जाओंगे अपने करम और संसकार तो वो मेरा भागय सरफ इस जीवन में नहीं लिख रहे हैं वो मेरे साथ भी जाते हैं तो लोगों की गलतियों की वज़े से अपने करम को बिगाड कर अपने भागय को नहीं बिगाड ना लोगों ने गलती करनी वो उनका करम करें शमा लोगों को आज करें शमा करें शमा करें असान है या मुश्किल है जब आपको शमा करना होगा ना तो ये मत सोचना आप दूसरे को शमा कर रहे हैं यह नहीं सोचना कि दूसरे पर इहसान कर रहे हैं शमा करके हम शमा कर रहे हैं ताकि हम सुखी रहेंगे और हमारा शरीर स्वस्त रहेगा हम अपने लिए शमा करते हैं दूसरों के लिए नहीं करते हैं क्योंकि हम दूसरे को शमा कर ही नहीं सकते क्योंकि दूसरे ने तो करम करके अपना परिणाम अपने भाग्य में लिखी दिया है हम सारे मिलकर भी कहें ना कि मैंने उसको शमा किया तो भी हम उसकी फेंकी हुई गेंद को उसके पास वापिस आने से रोक नहीं सकते तो हम शमा किसको कर रहे हैं? अपने आपको इसलिए कभी भी नहीं बुलना मैंनी शमा कर सकता इतनी बड़ी बात को मैं नहीं भूल सकता बात को पकड़ना भी एक सोच है और बात को उठा के नीचे रखना भी एक सोच है यह सोच हमारी चोईस है यह सोच उस पर नहीं डिपेंड करती कि वो किसने गलती की थी और कितनी बड़ी गलती की थी किसी ने शमा करना हो तो वो बड़े से बड़ी गलती को भी शमा करता है और किसी ने पकड़ के रखना हो बात का साइज ने होता, मेरी शम्ता कितने है, मेरी शम्ता कितने है, इसलिए ध्यान से, हर करम एक परिणाम, हर करम एक परिणाम, हर करम एक परिणाम, सारा दिन बाहर इतना अटेंशन रहता है, लेकिन ध्यान रखना है, मेरा करम, मेरा करम, मेरा करम, तो करम वो एक GPS की तरह ह पकड के रखते हैं जो हमें जीवन की दिशा दिखाता है तो ये समय दूसरों की करमों को देखकर अपने करम को बिगारना नहीं कभी वो ही बार-बार ऐसे करते हैं मैं क्यों सही करूँ मैं सही करूँ क्योंकि मुझे मेरा भग्य श्रेच रिखना है मुझे अपने शरीर को स्वस्त रखना है तो शमा करें करें चलो आंक बंद करो सब को छुटी तो एक सेकिन में निकालो सब को अपने मन से जैसे हम फोन पे जाते हैं सारी फाइल को पकड़के डिलीट बटन ऐसा दबाते हैं सारी फाइल निकल जाती है और जैसे खाली करते हैं उस फोन की वो सारी चीज़ों को फोन केते हैं ओ आपके पास अब पचास पसेंट जगह जादा आच चुकी है हम बड़ा खुश हो जाते हैं देखके वा मैंने पचास पसेंट फाइल डिलीट करती है फोन को खाली करते हैं मन को खाली करें, मन को खाली करें, जगह बनाएं, जगह बनाएं भाहां, पुरानी बाते, बच्पन की बाते, भाई ने ऐसा किया, बहन ने ऐसा किया, उसने ऐसा किया, विसने वैसा किया, हरेक अपने संसकार से करम कर रहा है, मेरी तरफ से उनके लिए दुआएं, दुआएं मेरी दुवाएं सिरफ मेरे करम को श्रेष्ट ने बनाती है दी हुई दुवाएं उनकी शक्ति बढ़ाती है और उनकी शक्ति बढ़ाकर उनको श्रेष्ट करम करने की ताकत देती है हमारे पास वो शक्ति है कि हम दोसरों को भी बदल सकते हैं क्योंकि दुआएं असंभव भी संभव करती है भेशती दुआएं सबको भेशती किस-किसको याद आ गया था कोई चहरा और भेशती आ उसको दुआए हाथ उठा बताना नहीं है किसका था भेजा अब एक चीज और करनी है छोटी से ये एक दिन में नहीं जाता है ठीक है? जैसे एक कागस है इस पर एक काले रंग का सर्कल ड्रॉकिया हुआ है वो मैंने बहुत दिन पहले से ड्रॉकिया हुआ था और बार-बार उसको दोहराया भी था तो वो काफी पक्का हुआ हुआ है यहाँ पर अब मुझे उस पर सफेद रंग का सर्कल बनाना है ताके रोज बनाने से थोड़े दिन में एक दिन आएगा जहाँ वो काले का नाम निशान खतम हो जाएगा तो जो आपने अभी संकल्प किये है कि बीती सो बीती खतम मैं उनको शमा करती हूँ मेरी तरफ से उनको दुआएँ आप आज से अगले 10-15 दिन के लिए रोज रात को सोने से पहले इसको बोल दीजिए कितना टाइम लगेगा? 10 सेकेंड बीती सो बीती मेरी तरफ से उनको दुआएँ मैं उनको शमा करती हूँ कर सकते हैं 10 दिन केलिए 10 सेकेंड असान? 10 दिन केलिए 10 सेकेंड और जैसे ये किया सब कुछ जो यहां पकढ़के रखा था वो साफ होने लग गया हर रोज रात को सोने से पहले अपने मन को साफ करना चाहिए आपको पता है कोने कोने में कितनी मैल पड़ी हुई है हम हर चीज साफ करते हैं शरीर को साफ करते हैं घर को साफ करते हैं गाड़ी स्कूटर को साफ करते हैं घर में पड़े हुए समान को साफ करते हैं लेकिन हम रुख के मन को नहीं साफ करते हैं आज से एक नियम बनाई है, कि हर रोज रात को सोने से पहले दिन में जो जो दाग लगे होंगे, किसी के लिए कुछ सोच दिया, किसी के लिए कुछ बोल दिया, किसी के साथ कुछ कर लिया, किसी की निंदा कर दिया, किसी की कमजोरी का वर्णन कर दिया, रोज रात को सोने से पहले दाग को साफ करके सोना चाहिए ताके मुझे आत्मा के उपर दाग इतने न पढ़ जाए जो खुशी के लिए बाहर डूणना पढ़े क्योंकि खुशी हमारा संसकार है करेंगे साफ रोज करेंगे रोज साफ और दूसरी चीज ध्यान रखे सोने से पहले टीवी और फोन न देखे नहीं तो सिरफ अपने दागने उदर से भी दाग बढ़ जाते है जो हम सुनते पढ़ते देखते हैं वो हम बनते हैं आज हम ऐसी चीज़ें सुन पढ़ देख रहे हैं जिसके अंदर काम, क्रोध, लोब, मोह, अंकार, इर्शा, द्वेश, नफरत, स्परधा ये सब कुछ हम देखते जा रहे हैं देखते जा रहे हैं, सुनते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं भरते जा रहे हैं फोन को ऐसे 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 करते जाते हैं लेते जारे लेते जारे लेते जारे दूसरों को भी forward करते जारे हैं वो हमारे ओपर वो ही संसकार बनाते हैं तो ध्यान रखना है और बच्चों को भी ध्यान से सिखाना है कि जो हम सुनते पढ़ते देखते हैं वो ही हम बनते हैं और जो यहां हम बनते हैं वो ही हमारे करम बन तो जो हम टाइम पास के नाम पे सुन रहे हैं, उसका असर हमारे भाग्या तक आता है, तो ध्यान से वरत कीजिए, वरत उपवास, सिरफ खाने पीने का वरत नहीं करना होता, जो हम सुनते पढ़ते देखते हैं, उसका वरत करना चाहिए, कोई चीज ऐसी नहीं देखेंगे ज जिसमें हिंसा है, कोई चीज ऐसी नहीं देखेंगे जिसमें निंदा है, कोई चीज ऐसी नहीं देखेंगे जिसमें डर है, कोई चीज ऐसी नहीं देखेंगे जिसमें चिलाना है, हमारा मन तो ठीक ठाक होता है, ये चीज़ें भर भर के भर भर के उस पे दाग लग जाते है करें वृत करेंगे वाला वृत करेंगे बहुत सारा टाइम भी बचेगा आपको बतें टाइम कितना वेस्ट होता है एक research हो यह है और वो research के अनुसार एक आम इंसान दिन में कम से कम दो गंटे समय के साथ phone के साथ बिता रहा है और जादा से जादा कम से कम 6 घंटे फोन के साथ लोग हैं, ऐसे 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 आप रात को सोने लगे हो, टाइम हो गए आपका सोने का, सोते सोते ज़स्ट बोलते हो, एक मिनिट में फोन देख लेते हो और फोन उठाया, एक मिनिट के लिए था निकिन एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक एक मिनिट के लिए उठाया था, कब पंदरा मिनिट बीत के पता ही नहीं चला मैं ठकी हुई हूँ, दस मिनिट टीवी देख लेते हो दस मिनिट के लिए टीवी ओन किया था कब दस मिनिट का एक घंटा हो गया पता ही नहीं चला याद रखेगा वो किसी का बिजनस है और वो बनाते ही ऐसी चीज़े है वो बनाते ही ऐसी चीज़े हैं जो हमारे मन को वो क्या कर सके क्या कर सके ऐसे कंट्रोल कर सके और जितनी देर यह equation है जितनी देर वो आपके मन को पकड़ लेते हैं उतना वो कमाते जाते हैं और उतना हमशक्ति गवाते जाते हैं वो कमाते जाते हैं उनकी तो calculation ही उस basis पे होती है किसने कितनी देर हमारा देखा तो वो बनाया ही इस तरह जाता है जो हमारे मन को वो क्या कर सके, पकड़ सके और जब आप देखें कि आपका मन पकड़ा जा रहा है कहीं तो हमेशा याद रखना वो कमा रहे हैं, मैं गवा रहा हूँ एक मिनिट में फोन बंद करके साइट पे रखतेंगे जो हम सुनते पढ़ते देखते हैं, उससे संसकार बनते हैं संसकार से करम और करम से भाग्य बनता है रखे ध्यान, करें अटेंशन, रेडी, करेंगे और अगर खुद करेंगे तो अपने बच्चों को सिखाएंगे आपका शहर बहुत सरल है, सात्विक है लेकिन दूसरे शहरों की हवा यहां आने में समय नहीं लगेगा समय नहीं लगेगा वो हवा यहां आए और यहां की चीजों को बदले उससे पहले अपनी जीवन शैली को बदल लेना आज देश के विश्व में तो है ही टेकिन देश के बड़े-बड़े शहरों में मानसिक स्वास्त की बिमारियां बहुत दीवर गती से बढ़ रही है बड़े शहरों में आज डी अडिक्शन सेंटर है वो वाली अडिक्शन जो फोन और टीवी की हो चुकी है, इंटरनेट की हो चुके उसके dear diction center है और उसमें जादतर असर बच्चों पर हो रहा है बच्चे एक्जायम से पहले दवाईयां ले रहे हैं क्योंकि उनको तनाव इतना ज़ादा हो जाता है और ये सब चीजों का मुख्य कारण घर में शक्ति की कमी है शक्ति की कमी तो हम उस समय पर आकर पहुंचे हैं जहां हमें अपने परिवार के लिए शक्ति कमानी है एक ऐसी शक्ति ताके जिससे कोई भी परिस्थिति आ जाए हमारा परिवार स्थिर रहकर उस परिस्थिति को बार करें पहले एक समय था हम कहते थे हर घर में एक कमाने वाला चाहिए अगर उस कमाने वाले को कुछ हो जाता था तो लोग कहते हैं कि घर कैसे चलेगा इनका कमाने वाला चला गया है तो हर घर में एक पैसा कमाने वाला होता था धन कमाने वाला होता था आज तो घर में एक से जादा भी धन कमाने वाले हैं लेकिन अब हम वो समय पर आकर पहुंचे हैं हर घर में और यह आप अंडल लाइन करके रखना हर घर में एक जना चाहिए जो उस घर के लिए शक्ति कमा कर लाए हर घर में एक चाहिए जो शक्ति कमा कर लाए ताके उस घर में सब स्थिर रहें, शक्तिशाली रहें और अगर उस घर में कोई बात आ जाती है तो वो जो एक है उस सब को संभाल लेता है क्योंकि अगर वो एक नहीं होगा तो सारे हिल जाते हैं और जब सारे हलचल में आते हैं तो बात हावी हो जाती है और हमारा भाग के बदल जाता है तो हर घर में एक शक्ति कमाने वाला चाहिए आप मानते हैं इस बात को नहीं मानते हैं चाहिए या नहीं चाहिए अचानक बात आते हैं अचानक अचानक और सभी इकठे परिशान हो जाते हैं अगर सारे इकठे परिशान हो जाएंगे तो उनको बाहर कौन निकालेगा उस परिस्थिती से, तो हर घर में शक्ति कमाने वाला चाहिए, इस समय ऐसी परिस्थितियां आ रहे हैं, कि पैसे से भी उस परिस्थिती का समाधान नहीं हो सकता, पैसों से भी नहीं हो सकता, लेकिन मन की शक्ति चाहिए मन की शक्ति चाहिए ऐसा समय चल रहा है अचानक बिमारी आ रही है अचानक कोई कम आयों में भी अपने शरीर का त्याग कर रहा है अचानक अचानक तो इसलिए अपने घर के लिए शक्ति कमाए और शक्ति कमाने के दो तरीके एक हर रोज सुभ, दिन की शुरुवात, पहली चीज, कल से करना, सुभ का पहला घंटा फोन नहीं उठाना, कर सकते हैं, देखना कल बड़ा विड्रॉल सिम्टम होगा, ऐसे ऐसे हाथ जाएंगे उसके तरफ, पता चल जाएगा कितनी अडिक्षन है हावारी, सुभ, सुभ, जो मन्चित होता है न, गहरी नीन से उठे हैं हम, ये एक ब्लोटिंग पेपर की तरह होता है, उस पर हम जो डालेंगे ये ऐसे चूस लेता है उसी टाइम भर लेता है, वो समय होता है पढ़मात्मा को याद करने का, वो समय होता है ध्यान में बैठने का, योग आपके सामने समाधाना कर खड़ा हो जाएगा लेकिन वो सब करने के जगे हम पहले फोन उठा लेते हैं ऐसे ऐसे करते हैं और उस ब्लोटिंग पेपर को भर देते हैं और उसके बाद हम कुछ नया नहीं सोच पाते हैं सिरफ एक महिने के लिए करके देखेगा कि आपके ओपर कितना बड़ा परिवर्तन आएगा कि सुबह सुबह उठकर दुनिया की खबरें, मैसेजेज, सोशल मीडिया, बाकी क्या हुआ ये सब सुबह सुबह ऐसे करके मनचित पर कभी नहीं भरना है सुबह का समय, हाई वाइप्रेशन, सुबह का समय कितने बचे उठना चाहिए हम सुबह उठने का समय सही वाला कौन सा है? कांसे समय उठना चाहिए? हर घर, हर काम, हर चीज जो इंपोर्टेंट है हम महुरत निकल वाकि करते हैं अपंडेश जी भी कहते हैं महुरत निकल रहा है, महुरत निकल रहा है, जल्दी करो महुरत निकल गया, तो उस काम से जितनी शक्ति हो सकती थी वो नहीं होगे, क्योंकि महुरत का समय निकल गया इसी तरह हर 24 घंटे का एक महुरत समय होता है जिसको अमरित वेला कहा जाता है जिसको ब्रह्म महुरत कहा जाता है जिस समय वाइब्रेशन सबसे श्रेष्ट होती है और होता है सुभ चार से पांच के बीच उस समय जो उठकर बैठेगा उसकी आत्मा की शक्ति बहुत fast बढ़ते जाएगे लेकिन उस समय उठने के लिए रात को समय पर रात को समय पर सो ना चायूँ और हम सो सकते हैं अगर हम समय पर फोन और टीवी को बंद करते हैं क्योंकि जिस यूग में हमारे पास ये फोन और टीवी नहीं थे लोग जल्दी सोते थे, जल्दी उठते थे क्योंकि खिलोने नहीं थे न, ये सारे हमारे आसपास तो हम समय पर सोते थे, समय पर उठते थे और उस युग में, जो कि बहुत इतिहास नहीं अभी 20-25 साल पहले के बाद थे और हम वो आखरी जैनेरेशन हैं, जिन्नोंने वो युग देखा क्योंकि अब के जो बच्चे उन्होंने वो देखा ही निके, ऐसा भी होता है कुछ तो ये हमारी जिम्मेवारी है, कि हम उस संस्कार और संस्कृति को उनको दें कि हमारे पास फोन है, यूज करने के लिए है, लेकिन सुबह से लेके रात तक पकड़ना जरूरी नहीं है उस साधन के लिए हम वो लोग हैं जो फोन के बिना जिया करते थे आप में से कौन-कौन थे जब फोन नहीं था, वो हो देखा हम वो हैं, जो ये छोटा फोन तो नहीं, तब तो घर वाला जो फोन था, वो भी तो अभी अभी आया है, 30-35 साल पहले आया होगा हम वो हैं जो पडोसियों के घर फोन उठाने जाते थे, हम वो हैं जो पडोसियों के घर टीवी देखने जाते थे और आज हमारे हाथ में फोन और टीवी 24 गंटे हमारे साथ ऐसे चलता है हमारे तक्या के पास बढ़ा होता है सुबह सुबह उठकर हम सबसे पहले उसका चहरा देखते है घर के लोगों को नमस्ते और गुड मॉर्निंग करने के जगे फोन पर दूसरों को नमस्ते करते रहते है सुबह सुबह उठकर परमात्मा को शुक्रिया करने के जगे लोगों को messages forward करते रहते है और इतना सबको लोगों को messages forward करके गुड मॉर्निंग नमस्ते करके भी रिष्टे मजबूत अभी भी नहीं है वो पहले ही मजबूत हुआ करते थे क्यों? क्योंकि खुद को मजबूत करे बिना रिष्टा मजबूत नहीं हो सकता है तो रात को सोने का समय सुब जल्दी उठने का समय ये आत्मा की शक्ति और शरीर के स्वास्त को बढ़ाता है ये घर में एक वातावरण ऐसा बनाता है जिसमें शांती और सुकोन आजाता है फिर उस वातावरण में वो बच्चे पलते और बड़े होते हैं लेकिन ये करना हमें पड़ेगा करेंगे? आप मैंसे किस-किसने meditation, ध्यान सीखा नहीं है कभी center पर आकर नहीं सीखा हाँ तुठा है अच्छा एक वर सीख कर देखेगा वो सीखना बहुत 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 जरूरी है क्यों? क्योंकि इस समय बहुत सारे साधन और बहुत सारी ऐसी चीजे हैं जो हमारी शक्तियों को घटा रहे हैं तो हमें साथ-साथ कुछ ऐसा अपनाने की जरूरत है जो हमारी शक्ति को बढ़ा दे है बहुत जरूरी है प्राक्रितिक आप्टाएं अकाले-अकाले चीजे ये चीजों का सामना करने के लिए शक्ति की जरूरत है और सारा दिन की छोटी-छोटी बाते तो ऐसे क्रॉस हो जाएंगे जैसे के कुछ हुआ ही नहीं है और वो शक्ति हमें इसलिए भी कमानी है क्योंकि हम ही उस शक्ति को कमा कर अपने बच्चों को वो शक्ति दे सकते हैं और कोई तरीका नहीं उनको शक्ति देने का शक्ति कोई समान नहीं है जो बजार से जाकर खरीद कर अपने बच्चों को दी जा सके हम अपने बच्चों को वो सारी चीज़े दे रहे हैं जो हमें नहीं मिली थी समय आया है अपने बच्चों को वो संसकार और संस्कृति दें जो हमें मिला था दुनिया कह रही है के भारत विश्व गुरु है भारत को विश्व गुरु बनाने के लिए हर भारत वासी को वो संस्कार और संस्कृती वापिस सामने इमर्ज करके लाने पड़ेंगे जो हमारे निज संस्कार थे और हमारा निज संस्कार था रात को समय पर सोना और सुबह समय पर उठकर परमात्मा को याद करना करेंगे हद से करें, कुछ भी नहीं करना है बहुत आसान, वो खिलोनों को साइड पर रखना है सिरफ कुछ भी नहीं करना है जैसे एक बच्चा होता है जो अब उसको खिलोने मिल जाते हैं, वो सब कुछ भूल जाता है, खिलोनों के साथ ही हो जाता है, हमें भी 20-25 साल से ये खिलोने मिले, हम सब कुछ भूले पड़े हैं उनके पीछे, और उसका असर सब पर पड़ रहा है, और फिर सारा दिन में, अपने संकल्पों की भाषा पर अटेंशन, एक सिध्धान्त है, एक नियम है, और वो नियम है, संकल्प से सिध्धी होती है, बोलिए इसको एक पर, संकल्प से सिध्धी होती है, संकल्प से सिध्धी मतलब, जो हम संकल्प करेंगे, और बार-बार करेंगे, मैं खुश मैं खुश तो खुशी सिद्ध हो जाएगी अगर हम कहेंगे मैं बिमार हाई मैं बिमार तो बिमार सिद्ध हो जाएगी अगर हम कहेंगे सब कुछ बढ़िया है मैं बिल्कुल परफेक्ट हो तो स्वास्त सिद्ध हो जाएगा संकल्प से सिद्धी होती है यह आप क कर लेजे ताकि आप उसको आज से करना जरूर शुरू करेंगे पहला संकल्ब मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ शक्तिशाली आत्मा मतलब रिमोट कंड्रोल मेरे हाथ में है मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ दूसरा संकल्ब मैं सदा शान्त हूँ स्थिर हूँ तीसरा संकल्ब मैं निश्चिंत हूँ मैं निडर हूँ पांच्वा संकल्ब मैं सबको देने वाली आत्मा हूँ सारा दिन चाहिए चाहिए नहीं सबको देने वाली ये हमारा संसकार है सेवा भाव हमारा संसकार है मैं सबको देने वाली आत्मा हूँ छटा संकल्ब मेरा शरीर स्वस्थ है निरोगी है और हमेशा रहेगा मेरा शरीर स्वस्थ है निरोगी है और हमेशा रहेगा अगर किसी के पास कोई बिमारी है, चोटी भी है, आप उसके लिए संकल्प डालिये मतलब अगर किसी का Blood Pressure आए है, जाधा है तो आप संकल्प डालेंगे, मेरा Blood Pressure नॉर्मल है इसको रोज डालिये, मेरा Blood Pressure नॉर्मल है और जितना लाना चाहते हैं वो नंबर भी बोलती चीए भाशा ध्यान से रखेगा मेरा ब्लड प्रेशर नॉर्मल होना चाहिए नहीं मेरा ब्लड प्रेशर नॉर्मल है जो संकल्प करेंगे वो सिद होगा कुछ भी ब्लड प्रेशर, कॉलेस्टरॉल, थाइरोइड, शरीर के किसी अंग में दर्द मेरे घुटने में दर्द है, दिन में दस बार बोल देते हूं जितना होगा उससे बढ़ जाएगा लेकिन मेरे घुटने बिलकुल ठीक है बिलकुल पोफेक्ट है, बार बार दोराईए अगला संकल्प रिष्टों के लिए मैं सब को स्विकार करते हूं सब मुझे स्विकार करते हैं मेरे रिष्टे, प्यार और सम्मान की नीव पर टिके हुए है मेरा परिवार एक जुट है बहुत इंपोर्टेंट है अपने परिवार को जोड़ के रखना फिर अगला संकल्प अपने काम, कारोबार, व्यापार के लिए वो आपको रखना है जो आप चाहते हैं के हो आपके काम में, आपके बिजनेस में, आपकी दुकान में जो आप चाहते हैं कि हो आने वाले समय में आपको संकल्प करना है वो अल्ड़ी हो चुका है हुआ यह पड़ा है सफलता मेरे लिए निश्चित है और आखरी संकल्प परमात्मा की शक्तियां और दुआएं मेरे चारो तरफ सुरक्षा कवच है तो दस संकल्प मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ सदाशान्त हूँ, स्थिर हूँ निडर हूँ, निश्चिन्त हूँ सबको देने वाली आत्मा हूँ हमेशा खुश हूँ शरीर स्वस्थ है, निरोगी है, हमेशा रहेगा अगर कोई बिमारी है तो उसका अलग संकल डालना है रिष्टे मजबूत है, परिवार एक जुठ है, सफलता निश्चित है और जो गोल रखा है अपने काम के लिए रखना मैं अल्रडी वो बन चुका हूँ, पा चुका हूँ और पड़मात्मा की शक्तियां और दुआएं मेरे चारो तरफ सुरक्षा का बच्छ है इसको देखी एक वाइट लाइट सफेद रंग का आभा मंदल मेरे चारो तरफ है बन कर दिजे फोन अब इसकी भाशा को देखेगा ये आप सब के साथ कर सकते हैं संकल्प से सिध्धी ये एक विज्ञान है ये हमेशा सही निकलता है सिरफ भाशा ध्यान से रखनी है जैसे अभी एक्जाम के दिन है परिक्षाओं के दिन है तो कई बर हम क्या बोलते हैं बच्चे पढ़ते नहीं क्या करेंगे कैसा होगा कितने नमबर आएंगे इस बर नहीं आए तो कैसा होगा चेंज बच्चों के लिए संकल्प करें वो शक्तिशाली आत्मा है उनकी एक आग्रता श्रेष्ट है सफलता उनके लिए निश्चित है और नमबर आपको जो लगता है कि उनकी जितनी शमता है उसमें पांच नमबर और आड़ करके आप लिखतो कि इस बर उनके नमबर फिल इन दबलंक इतने आएंगे और रोज दोहराए और रोज उनको बोलिए दोहराने के लिए इससे कोई जादू नहीं होता है इससे ये होता है कि मन की स्थिती क्या हो जाती है है उसके लिए वो उसका विपरीत कौन सा संसकार बनाना है वो कहना है मैं हूँ अगर किसी को गुसा आता है तो ये नहीं कहना मुझे बहुत गुसा आता है मैं बहुत गुसे वाला हूँ दूसरे भी कहते इसको बहुत नहीं मैं शान्त हूँ जो बनना चाहते हैं वो बोलना है मैं शान्त हूँ ठीक है यह लिख लिया अब सिरफ last इसको करना कब है सबसे important रात को सोने से पहले बोलना है अगर आपके घर में धन का कुछ उपर नीचे चल रहा है कोविट के बाद कई घरों में चल रहा है तो हमेशा कहना हमारे पास हमारे घर में कम है कम है कम है कम है बोलेंगे तो कम ही आएगा भाग्या के अंदर हमारे पस भरपूर धन है जितना चाहिए उससे बहुत जादा है मेरा कामकारोबर बहुत अच्छा चल रहा है मैंने सोचा नीता उतना अच्छा चल रहा है दुआ दीजिए परिस्थिति को भी दुआ दीजिए, श्रेष्ट संकल्प कीजिए, असंभव संभव हो जाता है, असंभव संभव होता है, मुश्किल सहज नहीं, असंभव संभव होता है, तो सबसे पहली चीज आज रात को सोने से पहले, ये संकल्पों को हर रात को सोने से पहले दोराना चाहिए, क्योंकि फिर वो संकल्प नींद में अपना काम करेंगे हमारे मन पर और शरीर पर और अगर हो सके तो अपने तक्ये के पास एक छोटी सी किताब रखकर रोज रात को सोने से पहले एक बार लिख दीजिए लिखने से और भी अच्छे से रेकॉर्ड हो जाता है कर सकते हैं बोलने में 20 स सिकेंड लगेंगे लिखने में एक मिनिट लगेगा बच्चों के नंबर बढ़ गये हैं सिरफ इतनी सी चीज करने से लोगों के शरीर के रोग ठीक होने लगे हैं सिरफ इतना सा करने से और संसकार तो बदलना बहुत ही असान है बहुत ही असान है एक भाई आये थे एक बा डॉक्टर्स को उनों ने दिखाया, लेकिन सब ने कहा, अब आप नहीं उठ सकेंगे, और अगर उठेंगे तो 15-20 मिनिट के लिए उठ सकते हैं, फिर आपको लेट जाना पड़ेगा, इतने लोगों को दिखाया, दिखाया, नहीं ठीक हुआ, फिर हुआ ऐसे ही टीवी देख मैं स्वस्त, मैं निरोगी हूँ, कि तो बोलते हुए भी मुझे पूरा विश्वास्ता के ये नहीं होता से, ऐसे वैसे कुछ होता नहीं है, ऐसे काम, लेकिन मेरे पास करने को कुछ नहीं था, तो मैं बोलता गया, खाना खाते समय मैं बोलता गया, मैं शक्तिशाली हूँ, मैं करता गया करता गया दो तीन महीने है और तीन चार महीने के बाद अच्छानक उसका भाई उसको कैसी जगए पे ले गया जो एक छोटी सी जगए है देश के अंदर और वहाँ किसी ने कुछ थोड़ा सा ऐसा किया वो खड़ा हो गया और आज वो हसता किलता चलता फिरता कर रहा है तो ये जादू नहीं होता है ये विज्ञान है कि जैसा हम सोचेंगे जो प्रकृती में हम संकल्ब डालेंगे हम अपने करम वैसे करेंगे भाग्य अपने आप बदल जाएगा असंभव संभव होता है ये है संकल्ब से सिद्धी सामने से बात आपके सामने आकर खड़ी हो जाएगी लेकिन हमें उस बात का आवान करना होता है लेकिन जब हम ही कहते हैं अब मैं क्या करूँ हाई अब मैं नहीं उट सकता अब ये नहीं ठीक हो सकता अब मेरा काम नहीं ब्यादल सकता हम ही ये संकल्प करते हैं तो भाग्य में वैसा ही होगा जो कि संकल्प से सिर्धी होती है तो रात को सोने से पहले एक बार उसको दोराएं या उसको लिखें उसके बाद फोन नहीं देखना वो लास्ट आखरी संकल्प होना चाहिए फिर सुबे उठते ही पहला संकल्प परमात्म को शुक्रिया और फिर अपने संकल्प दोराएं कर सकते हैं ये दोनों टाइम कर सकते हैं असान 20 सेकेंड रात को 20 सेकेंड सुबह तीसरा टाइम जब हमें करना है जब हम भोजन करते हैं खाना खाते है क्योंकि जैसा अन वैसा क्या लाइन है जैसा अन वैसा मन होता है तो वो अन कहां से आया किसने बनाया कहां कहां कौनसी कौनसी वाइब्रेशन से उसको गया तो उस अन को प्रशाद बनाए परमात्म को याद करें शुक्रिया करें फिर उस अन को देख कर कहें मैं शक्ति शालिया आत्मा हो सदा खुश हो निरोगी हो सफलता निश्चित है पर मात्मा की शक्तियां को दुआ हो मेरा सुरक्षा कवच्छ है 5 सेकंड हाँ दोने में भी 20 सेकंड यह तो उर्जा बदल जाती है और अगर आप घर में खाना बनाते है मातायें बहने जो खाना बनाते है आपके पास तो बहुत शक्ति है आप भोजन बनाते समय संकल्प डालो कडची घुमाते समय संकल्प डालो आटा गुनते समय उसके अंदर वो संकल्पों को मोड मोड के गुन्द के डाल दो उसके अंदर रोटी बनाते समय वो संकल्प डालो आपके परिवार वालों के संकल्प की स्थिती और भाग्य बदल जाएगा इतनी शक्ति है जैसा अन वैसा मन में है अपने घर में रसोई में परमात्मा के याद के शब्द चलाईए उन शब्दों को भोजन में जाने दीजिए पानी में जाने दीजिए खाना प्रशाद बन जाएगा पानी अम्रित बन जाएगा तो तीन बार हम खाना खाते हैं तीन बार दस सेकेंड रुक कर अपने संकल बोल दीजिए और भी जल्दी अगर सिद्ध करना चाते हैं तो जब जब पानी पे यह तब भी डाल दीजिए क्योंकि जैसा पानी वैसे वाणी हम शहर का पानी पीते हैं शहर के पानी में दर्द होता है चिंता होती है नराज की होती है उस पानी की एनरजी को बदलना होता है इसलिए पानी को लेकर पड़मात्मा को याद करके उसमें श्रेष्ट शब्द बोलें पानी के एनरजी बदल जाएगे पानी अम्रित बन जाता है तो कर सकते हैं रात को स सुबर तीन टाइम भोजन और जब जब पानी पीते समय याद आ जब पीते पीते बोल देचे एक महीने के अंदर अंदर इसको कोई लंबा समय नहीं लगता एक महीने के अंदर अंदर यहां की चीज़े बदलने लग जाएंगे क्योंकि हम बार बार उसको दोरा रहे हैं और दिन में अटेंशन कि हम नेगिटिव नहीं बोलेंगे सकारात्मक बोलेंगे और इसको और सहच करने के लिए हम परसों से meditation सीखेंगे एक घंटा निकालना है सिरफ समय बताने सिरफ एक घंटा निकालना है तीन दिन के लिए तीन दिन के लिए एक घंटा निकालेंगे मार्च 2-3-5 परसों से ये एक घंटा निकालना बहुत important है ताके इस आत्मा की शकती को बढ़ा कर, शुरेष्ट संकल्पों को स्वाभाविक बना कर, मैं अपने परिवार के लिए शक्ति कमाने वाली आत्मा बन जाओं। कौन-कौन रेडि है एक घंटा निकालने के लिए अपने घर के लिए शक्ति कमाने के लिए बहुत बढ़िया, तो आप टाइम नोट कर लिजेगा, अड्रेस तो आप सबको पता है सेंटर का, फिर भी नोट करिए, आत्म अनुभूति भवन, चार नंबर गेट, प्रतापनग आत्मा अनुभूति भवन, चार नंबर गेट, प्रतापनगर, दो मार्च से चार मार्च, मतलब दो तीन चार, तीन समय रखे हैं, आप इस तीनों में से कोई भी एक समय चूस करेंगे, पहला समय सुभ दस से ग्यारा, दूसरा समय शाम को पांच से छे, और तीसरा समय शाम को आठ से नौ, धोराती हूँ एक पर फिर से, दस से ग्यारा, पांच से छे, आठ से नौ, इस तीनों में से कोई भी एक समय चुनिये, तीन दिन के लिए एक घंटा, सेंटर पर आखर, इस सहज विधी को सीख लिजिए, और फिर रोज सुबह उठके कुछ शनों के लिए उ स्थिर रहेंगे, इतनी शक्ती है, लाखो का नुभव है, लाखो का नुभव है, तो ये तीनों टाइम सूट करते हैं, कि इसमें से कोई भी एक टाइम सूट करता है हर एक को, करता है, कौन को निकालेगा तीन दिन एक घंटा, बहुत बढ़िया, और बाई चांस, सपोज, आपको ये तीनों टाइम सूट नहीं करते हैं, तो जो टाइम आपको सूट करते हैं उस टाइम, और अगर आपको ये तीनों दिन नहीं सूट करते हैं, तो जो दिन, जो टाइम आपको सूट करते हैं उस टाइम, इससे जादा सहच कुछ हो सकता है, इससे जादा सहच कुछ हो सकता है और खर्चा कुछ भी नहीं पर मात्मा का ग्यान है सब के लिए है सिर्फ क्या निकालना है एक घंटे का समय तो परसों से सेंटर का अड्रेस आपके पास है और अपने बच्चों को भी सेंटर पर लाया करें क्योंकि बच्चों के अंदर इस समय जाधा जरूरत भी है शक्ति बढ़ाने के और जब चोटे-चोटे बच्चे ऐसे आते-आते-आते उस वातावरन में पलते हैं तो पता ही नहीं चलता उस शक्ति के साथ बढ़े हो जाते है और वो उनका जीवन जीने का तरीका बन जाता है चलिए दो मिनित साइलेट्स में बैठते हैं फिर से और अपने संकल्पों को रिपीट करते हैं आज हम एक प्रयोक करेंगे कि हम यहां से घर तक मौन में चलेंगे करेंगे मौन में मौन बहुत शक्ति बढ़ाता है और मौन हमारे शब्दों पे सयम लाता है हम यहां से घर तक मौन में चलेंगे अपनी गाड़ी स्कूटर निकालेंगे लेकिन शाइलेट्स में जहां तक हो सके हौन नहीं यूज करेंगे जब मन शांत होता है तो वहां चलाने का तरीका भी बदल जाता है सीधा होकर बैठें और फिर ब्रिकुटी के बीच अटेंशन मैं शक्तिशाली आत्मा मैं सदा खुश मैं शांत स्थिर आत्मा मैं सदा निश्चिंद निडर मुझे किसी से कुछ नहीं चाहिए मैं सब को देने वाली आत्मा हूँ मैं अपने घर का शक्ति स्थम्ब आधार मुरत पुरानी बातों को स्वाह करते हुए हर एक को दुमाई देते हुए कोई कैसा भी व्यवहार करे मैं शक्ति शाली आत्मा मेरा रिमोट कंट्रोल मेरे पास है मेरा व्यवहार शांत प्यार और सम्मान से भरबूर मेरा अटेंशन अपने कर्मों पर मेरा करम मेरा भाग्य बनाता है मेरा करम मेरे शरीर का स्वास्त बनाता है मेरा करम मेरे रिष्टों को मजबूत बनाता है हर परिस्थिती में मैं आत्मा अचल अटल मेरी जीवन में सांदगी में आत्मा प्रकृती के साथ भे शरेष्ट करम बनाते हो में परमात्मा की संदान मैं फरिष्टा होगो सब को सुख देने वाला फरिष्टा में परमात्मा प्यार के सागर परमात्मा का बच्चा सब को प्यार देने वाली आत्मा मैं प्रेम स्वरू पात्मा हो हर चीज जो मैं आत्मा पढ़ती हो सुनती हो देखती हो खाती हो पीती हो शुद्ध है पवित्र है साथ्विक है अगले चोबीस घंटे के लिए हमारा होमवक चोबीस घंटे आज रात नौ बजे से कल रात नौ बजे तक चाहे कोई भी बात आजाए कोई भी परिस्थिति आजाए कोई कैसा भी व्यवहार करे अगले अगले चोबीस घंटे अपना नाच्रोल स्वभाव बना लूँगे शक्ति बढ़ा लूँगे हर परिस्थिती छोटी हो जाएगे और मैं आत्मा शक्ति शले जैसे जैसे बताया जाएगा वैसे ही उठेंगे और घर तक मौन में चलेंगे जैसे कि फरिष्टे